नमस्कार मित्रों, स्वागत है फिर से एक बार आपका। मैं हूं Pankaj Deshpande, आपका Accounting फ्रेंड, और आज हम जानने वाले हैं कि हम Trial Balance का एनालिसिस किस तरह से कर सकते हैं टैली में। Trial Balance का एनालिसिस करते समय आपको क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, क्या-क्या काम आपको करने चाहिए, ये मैं आज आपको बताऊंगा। और Trial Balance ये जो चीज़ होती है, ये जो रिपोर्ट है trial balance, it is the starting point in case of any audit. तो Auditing with Trial Balance हम आज सीखेंगे, पर्टिकुलरली इन Tally ERP9। तो Tally ERP9 में जब भी आप ऑडिट कर रहे हैं तो आपको क्या-क्या मदद Trial Balance से मिल सकती है, ये हम जानेंगे। तो ये जानने के लिए सीधे चलते हैं टैली स्क्रीन की तरफ।
यहाँ पे आपके सामने एक टैली की कंपनी खुली हुई है। कंपनी का नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं, एबीसी प्राइवेट लिमिटेड। ये एक डेमो डेटा है। मैं यहाँ पे Trial Balance के लिए मुझे जाना पड़ेगा डिस्प्ले में। मैं डिस्प्ले में जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पे है Trial Balance मेनू, पहला ही मेनू है। Trial Balance मैंने ओपन कर लिया है। अब आप जब भी ऑडिट करना चाहे तो Trial Balance के साथ आप किस तरह से ऑडिट कर सकते हैं ये हम अभी सीखेंगे। टैली में ऑडिट करने के लिए या कोई भी सॉफ्टवेयर में ऑडिट करने के लिए आपके पास पहला स्टेप, पहला पॉइंट होता है Trial Balance. Trial Balance क्या होता है? What is trial balance? Trial balance is nothing but list of all ledger balances. आपके पास जितने भी लेजर बैलेंसेस हैं सारे के सारे लेजर बैलेंसेस Trial Balance में आ जाएंगे। आप यहाँ पे जो Trial Balance देख रहे हैं ये ग्रुप्ड Trial Balance है। ग्रुप Trial Balance मतलब इसमें लेजर्स के नाम आपको नहीं दिख रहे, इसमें ग्रुप के नाम आपको दिख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए कैपिटल अकाउंट है और उसके अंदर शेयर कैपिटल है, उसके अंदर यहाँ पे दो आपको कैपिटल के लेजर दिख रहे हैं। उसके बाद लोन्स लायबिलिटी इसके अंदर कुछ है, करंट लायबिलिटी के अंदर कुछ है। तो ये आपके सामने ग्रुप्ड Trial Balance है। अगर आपको लेजर वाइज Trial Balance चाहिए होगा तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं F5 लेजर वाइज। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये ग्रुपिंग हट जाएगा और आपको पूरा का पूरा Trial Balance लेजर वाइज मिलेगा। लेजर वाइज मतलब यहाँ पे ग्रुपिंग निकल गया है और सारे एक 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 लेजर आपको दिख रहा है। तो आप Trial Balance का एनालिसिस दो तरीके से कर सकते हैं, या तो ग्रुप वाइज या तो लेजर वाइज। वापस मैं इसे ग्रुप के ऊपर क्लिक करता हूँ तो मेरा अभी आ गया है ग्रुप Trial Balance. अब आपको ऑडिट करना है Trial Balance के साथ में, तो आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। क्या-क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। चलिए, यहाँ पे F12 कॉन्फ़िगर नाम का एक बटन है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया है opening balances, show opening balances. तो यहाँ पे मैं करता हूँ येस। हम एक एट ए टाइम एक ही चीज़ करेंगे, एक ही सेटिंग देखेंगे हम। शो ओपनिंग बैलेंस, यहाँ पे मैंने एंटर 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 किया और बाकी कुछ भी चेंज नहीं किया मैंने। आप यहाँ पे देख सकते हैं अब मेरे पास में ये पीरियड आप देखिए 1 अप्रैल 19 से 31 मार्च 20 तक का पीरियड है ये। यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस ये दो अलग-अलग सेक्शन आ चुके हैं और डेबिट और क्रेडिट ये दो कॉलम ओपनिंग में भी है और क्लोजिंग में भी है।
तो अगर आपको ओपनिंग बैलेंसेस चेक करने हैं पिछले साल की Balance Sheet के साथ में, तो आप ओपनिंग बैलेंस यहाँ से चेक कर सकते हैं। टैली में ओपनिंग बैलेंस चेक करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप Trial Balance में जाइए और वहाँ पे जाके आप ओपनिंग बैलेंस ले लीजिए। अब ओपनिंग के साथ में आपको क्लोजिंग भी मिल रहा है, तो आप एनालिसिस कर सकते हैं यहाँ पे कि ओपनिंग से क्लोजिंग तक का सफ़र किस तरह से तय हुआ है। मतलब एक आधे लेजर में ओपनिंग बैलेंस नहीं है और उसमें क्लोजिंग है, या फिर ओपनिंग है और क्लोजिंग नहीं है, या फिर ओपनिंग भी है और क्लोजिंग भी है, तो दोनों में जो डिफरेंस आ रहा, ओपनिंग बैलेंस दस हज़ार है और क्लोजिंग बैलेंस बीस हज़ार रुपये, तो ऐसा क्यों हुआ है, इसके बीच में क्या क्या ट्रांजैक्शंस हुए, ये आप बड़े आसानी से चेक कर सकते हैं। अब मुझे यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस नहीं चाहिए, सिर्फ ओपनिंग चाहिए, तो वो भी मैं कर सकता हूँ। फिर से मैं जा रहा हूँ कॉन्फ़िगर में और यहाँ पे शो क्लोजिंग बैलेंस को कर रहा हूँ नो, एंटर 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 और एक्सेप्ट। अब आप देखिए यहाँ पे मुझे सिर्फ ओपनिंग बैलेंस मिल रहा है। तो मेरे पास पिछले साल की Balance Sheet है, वो पिछले साल की Balance Sheet के साथ में मैं यहाँ पे एक एक करते हुए सारे ओपनिंग बैलेंसेस चेक कर सकता हूँ। अब यहाँ पे आपको ग्रुप Trial Balance के साथ चेकिंग करना आसान होगा। आप अगर इंडिविजुअल लेजर के साथ चेक करने चाहेंगे तो यहाँ पे F5 लेजर वाइज करने के बाद आपको तकलीफ होने वाली है, क्योंकि Balance Sheet जो आपकी पिछले साल की है, साइंड Balance Sheet, वो साइंड Balance Sheet ग्रुप के हिसाब से ही रहने वाली है। तो यहाँ पे हम वापस ग्रुप के ऊपर क्लिक करके ये ग्रुप Trial Balance लेंगे और यहाँ पे हम ओपनिंग बैलेंसेस जो है अभी चेक कर सकते हैं। So this is how we can check the opening balance. Opening balance checking is the first step in any audit. अब इसके बाद में मैं वापस करता हूँ F12 configure, show opening balance, यहाँ पे मैंने येस किया, शो ट्रांजैक्शंस को भी मैंने येस किया, नेट ट्रांजैक्शंस ओनली को नो करता हूँ और यहाँ पे मैं करता हूँ येस। बाकी कोई चेंज मैंने नहीं किया। अब ये आपके सामने है ग्रुप Trial Balance, और ग्रुप Trial Balance में आप देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको। अब यहाँ पे आपको ओपनिंग दिख रहा है, ओपनिंग के साथ में ट्रांजैक्शन भी है, debit total during the year, पूरे साल भर में डेबिट टोटल्स कितने हैं एक आधे पर्टिकुलर ग्रुप में, ये क्रेडिट टोटल है और ये क्लोजिंग बैलेंस है। तो आपको यहाँ पे आपके पूरे Accounting की पूरी कुंडली दिख रही है। This is called as bird's eye view. आपको सब कुछ दिख रहा है यहाँ पे। तो ऑडिट स्टार्ट करने के पहले आपको ये सोचना है, ये तय करना है कि कौन सा एरिया आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे आपको गलतियाँ मिल सकती है, कहाँ पे आपने ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो ये जो चीज़ है ये यहाँ से आप बड़े आसानी से चेक कर सकते हैं। अब इसमें दो तीन पॉइंट आपको मैं बताता हूँ। आप अपने दिमाग से बहुत सारी चीज़ें इसमें ढूंढ सकते हैं, निकाल सकते हैं बाहर। मैं आपको सिर्फ एक गाइडेंस दे रहा हूँ, थोड़े से आपको पॉइंट्स बता रहा हूँ जो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये हम देख रहे हैं फिक्स्ड एसेट्स। तो फिक्स्ड एसेट्स में एडिशन टू फिक्स्ड एसेट्स अगर कुछ है तो ऑडिटर का ध्यान उसकी तरफ जाना चाहिए, और ऑडिटर का ध्यान इसलिए भी जाना चाहिए क्योंकि एडिशन टू फिक्स्ड एसेट्स होंगे तो डेप्रिसिएशन कैलकुलेशन जो है आपका ये डेप्रिसिएशन कैलकुलेशन गलत होने की संभावना होती है। तो यहाँ पे देखिए एडिशन टू फिक्स्ड एसेट मतलब फिक्स्ड एसेट्स के ग्रुप में यहाँ पे डेबिट में कुछ दिख रहा है क्या? यस, डेबिट में दिख रहा है। इसका मतलब यहाँ पे एडिशन टू फिक्स्ड एसेट्स है। मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए तीन हज़ार छः सौ रुपये का कुछ हमने खरीदा है। अब ये तीन हज़ार छः सौ रुपये का अगर ये कंपनी है तो डे वाइज डेप्रिसिएशन होगा, अगर ये नॉन कंपनी है तो इनकम टैक्स एक्ट के अनुसार डेप्रिसिएशन कैलकुलेट होगा। तो हमने कौन सी तारीख को खरीदा है, कितने में खरीदा है, सही में ये फिक्स्ड एसेट का एडिशन है क्या कि कुछ और है, इसका हमारे पास बिल है क्या, इसका जीएसटी इनपुट हमने सही तरीके से लिया है क्या, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको पता तो चले कि एडिशन टू फिक्स्ड एसेट्स है क्या। फिक्स्ड एसेट्स के बाद में मैं आपको एक और पॉइंट यहाँ पे बताता हूँ जो आप टैली के साथ ये, ये जो Trial Balance का फॉर्मेट है इसके साथ Auditing आप बड़े आसानी से कर सकते हैं। वो है यहाँ पे आप देखिए ये डायरेक्ट इनकम, इनडायरेक्ट इनकम और सेल्स अकाउंट, ये तीन आपके पास ग्रुप है इनकम के लिए टैली में। एक बात आप हमेशा याद रखिए कि इनकम ग्रुप में कभी भी कोई डेबिट ट्रांजैक्शन नहीं होना चाहिए। इनकम ग्रुप में हमेशा ही क्रेडिट ट्रांजैक्शन होना चाहिए। नॉर्मली इनकम ग्रुप में कोई डेबिट ट्रांजैक्शन नहीं होता है। अब यहाँ पे इनकम ग्रुप में डेबिट ट्रांजैक्शन दिख रहा है sixty four nine one six point five eight. Income group में क्रेडिट ट्रांजैक्शन है वो तो ओके है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यहाँ पे डेबिट में भी कुछ दिख रहा है। तो ये डेबिट क्या है, ये सही है कि गलत है, ये हमें चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं जा, जा रहा हूँ 64। अब यहाँ पे एंटर करने के बाद मुझे यहाँ पे कुछ दिख रहा है, 847 का ट्रांजैक्शन यहाँ पे दिख रहा है। अब यहाँ पे आप देखिए कि ये क्या चीज़ है, 847। यहाँ पे मैंने एंटर किया, ये क्रेडिट नोट का ट्रांजैक्शन है, तो ये ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमने क्रेडिट नोट दिया था। ये जो सारे क्रेडिट नोट्स है ये भी ऑडिटर का ये ध्यान आकर्षित करने वाली चीज़ है। क्रेडिट नोट, डेबिट नोट जितने भी होते हैं इसमें फ्रॉड होने की पॉसिबिलिटी होती है, तो आपको क्रेडिट नोट और डेबिट नोट भी चेक करना चाहिए, इनका कैलकुलेशन भी चेक करना चाहिए। तो इनकम अकाउंट में अगर कोई डेबिट ट्रांजैक्शन है तो आपका ध्यान उसकी तरफ जाना चाहिए और आपने वो सारे ट्रांजैक्शन चेक करने चाहिए। इसके बाद में यहाँ पे देखिए ये इनडायरेक्ट इनकम यहाँ पे भी वैसे ही दिख रहा है, डेबिट ट्रांजैक्शन क्या है हमें चेक करना पड़ेगा। हमने किसी को डिस्काउंट दिया है, यहाँ पे दिख रहा है मुझे, तो ये डिस्काउंट सही है गलत है क्या है, ये हमें ज़रूर चेक करना पड़ेगा। इसी तरह से एक्सपेंसेस के हमारे पास तीन लेजर्स है। एक्सपेंसेस के कौन से तीन ग्रुप्स है, लेजर्स नहीं। यहाँ पे देखिए परचेस अकाउंट, ये हमारे पास एक ग्रुप है एक्सपेंस का, उसके बाद डायरेक्ट एक्सपेंसेस, उसके बाद इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, ये तीन हमारे पास ग्रुप्स बने हुए हैं परचेस के लिए। तो परचेस अकाउंट में भी आपका कोई क्रेडिट ट्रांजैक्शन नॉर्मली नहीं होना चाहिए।
परचेस ग्रुप में हमारा हमेशा डेबिट ट्रांजैक्शन ही रहेगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, यहाँ पे क्रेडिट ट्रांजैक्शन मुझे दिख रहा है। तो ये सही भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि गलत ही होगा, लेकिन ये चेक करना आपका काम है, तो आपका ऑडिट इससे आसान होने वाला है। तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आप जाके यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि ये क्या है। ये चार सौ रुपये दिख रहा है मुझे, चार सौ रुपये में क्या है, एस एम एस एक्सपेंसेस यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे मैं एंटर एंटर करके अंदर जा रहा हूँ तो चार सौ रुपये में देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, ये भी डेबिट नोट का ट्रांजैक्शन है। फिर से ऑडिटर का ध्यान यहाँ पे जाना चाहिए कि डेबिट नोट का कैलकुलेशन सही है क्या, और ये डेबिट नोट हमने किसकी अथॉरिटी से इशू किया था, अगर क्रेडिट नोट इशू किया है तो वो भी किसकी अथॉरिटी से गया है। तो ये सारी चीज़ें हमारे ध्यान में आनी चाहिए। यहाँ पे जीएसटी का इम्पैक्ट हमने लिया है क्या, ये भी हमें देखना पड़ेगा कि डेबिट नोट में सिर्फ पार्टी को डेबिट किया है, यस यहाँ पे जीएसटी का इम्पैक्ट भी लिया है, तो जीएसटी का कैलकुलेशन सही है क्या, रेट सही है क्या, ये सारी चीज़ें हमें चेक करनी पड़ेगी ऑडिट में। तो जिस तरह से हमारे इनकम ग्रुप्स में डेबिट ट्रांजैक्शन नहीं होने चाहिए, वैसे ही हमारे एक्सपेंसेस के ग्रुप में क्रेडिट ट्रांजैक्शंस नहीं होने चाहिए। एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे लोन्स लायबिलिटी के अंदर देखिए अनसिक्योर्ड लोन्स नाम की एक चीज़ है। तो अनसिक्योर्ड लोन्स में इनकम टैक्स एक्ट में एक सेक्शन है, सेक्शन 269 एसएस, और एक है सेक्शन, सेक्शन 269 टी। तो ये सेक्शन बड़े ही डेंजरस सेक्शन है इनकम टैक्स एक्ट के, इसका वॉयलेशन नहीं होना चाहिए। यहाँ पे अगर वॉयलेशन हुआ तो बहुत भयंकर उसकी पेनल्टी लग सकती है आपको। तो ये वॉयलेशन हो रहा है क्या, ये आप बड़े आसानी से चेक कर सकते हैं कि बीस हज़ार रुपये के ऊपर कोई लोन कैश में जा रहा है क्या। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये लोन का ट्रांजैक्शन तो दिख रहा है, और यहाँ पे लोन में देखिए ये कैश का ट्रांजैक्शन है क्या। मैं यहाँ पे एंटर करके चेक कर सकता हूँ। चेक करने के बाद देखिए ये बैंक का ट्रांजैक्शन है, अब यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा यहाँ पे गया मैं, ये भी चेक किया मैंने, ये भी बैंक का ट्रांजैक्शन है, तो यहाँ पे भी प्रॉब्लम नहीं है। तो लोन के केस में कोई ट्रांजैक्शन हो रहे हैं क्या, ये हमें चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे ये देखिए डेबिट में ट्रांजैक्शन है, क्रेडिट में कोई ट्रांजैक्शन नहीं है। ये अनसिक्योर्ड लोन में हमने चेक कर लिया है। इसके साथ ही आपका करंट एसेट्स के अंदर एक ऑप्शन होता है लोन्स एंड एडवांसेस एसेट, तो यहाँ पे भी आपको चेक करना पड़ेगा, डेबिट और क्रेडिट आपको दोनों दिख रहे हैं, तो यहाँ पे कोई कैश के ट्रांजैक्शन है क्या, ये भी आप ज़रूर चेक कर सकते हैं। तो आपके लिए बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे खुल जाएंगे अगर आप Trial Balance से ऑडिट करना शुरू करते हैं, तो आपको बहुत सारी चीज़ें देखना आसान हो जाएगा। यहाँ पे मैं फिर से करता हूँ F12।
और F12 करने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन है नेट ट्रांजैक्शंस ओनली, तो ये नेट ट्रांजैक्शंस ओनली को मैंने किया येस। येस करने के बाद एंटर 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 करूँगा मैं, और एंटर करने के बाद देखिए यहाँ पे डेबिट और क्रेडिट की जो नेट टोटल है वो नेट टोटल यहाँ पे आ रही है। तो कभी-कभी ये भी हमें देखने की ज़रूरत होती है कि हमारा नेट ट्रांजैक्शन कितना है। तो आप नेट ट्रांजैक्शन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपका ओपनिंग बैलेंस दिख रहा है, यहाँ पे नेट ट्रांजैक्शंस और यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस हमें दिख रहा है। तो ये भी इस तरह से आप एनालिसिस कर सकते हैं। कैपिटल अकाउंट यहाँ पे दिया हुआ है। कैपिटल अकाउंट में नेट ड्राइंग्स आपके कितने हैं ये आप बड़े आसानी से यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत बार क्या होता है कि ओनर बिजनेस को पैसा देता है, पैसा निकालता है, देता है, निकालता है, देता है, निकालता है। तो अल्टीमेटली हमें ये देखना है कि ओनर ने नेट ड्राइंग कितना किया है, बिजनेस से कितने रुपए निकाले हैं नेट में। तो वो नेट ट्रांजैक्शन यहाँ पे आप Trial Balance में देख सकते हैं। अब यहाँ पे ये कंपनी होने की वजह से यहाँ पे कोई ड्राइंग्स नहीं है, अदरवाइज प्रोप्राइटरशिप या पार्टनरशिप बिजनेस में यहाँ पे आपको नेट ट्रांजैक्शंस में ड्राइंग ज़रूर दिखेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं मित्रों, ये Trial Balance जो है ना ये खजाना है, खजाना। तो ये खजाने में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल सकती है और ये बहुत सारी चीज़ें आपका काम आसान कर सकती है Auditing का। मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको जब भी ऑडिट करना है तो ऑडिट करते समय आपने स्टार्टिंग Trial Balance से करना चाहिए। क्यों? क्योंकि Trial Balance ये ऐसी चीज़ है जहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। Accounting में जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी आपको Trial Balance में मिल जाएगी और Trial Balance के बाहर कुछ भी नहीं होता है। तो आपने एक बार Trial Balance देख लिया, इसका मतलब आपने जो बाउंड्री है बाउंड्री चेक कर ली, मतलब ये बाउंड्री के बाहर कुछ भी नहीं रहने वाला है, ये वो जो भी रहेगा ये बाउंड्री के अंदर ही रहने वाला है। तो मेरा सुझाव है आप सभी को कि आप हमेशा Trial Balance के साथ ही अपना ऑडिट स्टार्ट करें।
कैसा लगा मित्रों आज का ये वीडियो आपको? आपने ज़रूर कुछ नया सीखा होगा ऐसी मुझे आशा है। और इसी तरह के नए वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें और साथ में ही लाइक बटन भी ज़रूर दबा दें। आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट लिख के आपके जो विचार है मुझ तक आप पहुंचा सकते हैं। आपको इसी तरह के और भी कोई वीडियोस चाहिए होंगे तो आप मुझे बता सकते हैं। मैं ज़रूर आपके विचारों का सम्मान करूंगा और कोशिश करूंगा कि आप जो वीडियो चाहते हैं वो मैं आपको बना के दूं। Thank you very much for watching this video. Have a nice day and all the best.